हेलो एथलीट्स, क्या आपने कभी ऐसे व्यक्ति को देखा है जो बहुत जल्दी टेंशन ले लेते हैं और इसकी वजह से उनके फिजियोलॉजिकल कंडीशन में भी चेंजेस देखने को मिलता है, जैसे कि उन्हें HYPERTENSION हो सकता है या उनका ब्लड प्रेशर हाई हो सकता है। तो आज इस वीडियो लेक्चर में हम समझेंगे HYPERTENSION यानी कि high blood pressure क्या होता है और इन्हें
योगासन की मदद से।
किस तरह से ठीक किया जा सकता है। इस वीडियो लेक्चर के नोट्स का लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक। तो आइए शुरू करते हैं। हमारे चैप्टर का नाम है yoga and life style और इस चैप्टर में हम टॉपिक पढ़ रहे हैं HYPERTENSION या फिर high blood pressure. इससे पहले हम समझते हैं ब्लड प्रेशर क्या होता है। तो आइए पहले इसे समझते हैं। हमें पता है ब्लड जो है आर्टरी या फिर ब्लड वेसल के मदद से डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में पहुंचाया जाता है। तो ये आपकी हो गई एक आर्टरी या फिर ब्लड वेसल। इस तरीके से ब्लड जो है इस आर्टरी में एंटर कर जाता है। तो इसमें क्या होता है, आर्टरी या फिर ब्लड वेसल की वॉल के अगेंस्ट जो है ब्लड द्वारा प्रेशर लगाया जाता है। ये देखिए, एकदम अगेंस्ट जो है, इसके अपोजिट जो है ब्लड वेसल की वॉल पे जो प्रेशर लगाया जा रहा है ब्लड के द्वारा, इसी प्रेशर को बोला जाता है ब्लड प्रेशर। और ये जो प्रेशर होता है दो टाइप का होता है, एक होता है सिस्टोलिक प्रेशर, दूसरा होता है डायस्टोलिक प्रेशर। यहाँ पर लिखा हुआ है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर। तो आइए पहले समझते हैं सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर क्या होता है। हार्ट में दो प्रक्रियाएं होती हैं, एक होती है कॉन्ट्रैक्शन, दूसरा होता है रिलैक्सेशन। तो सबसे पहले देखते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। सिस्टोलिक प्रेशर में क्या होता है, जब हार्ट जो है लेफ्ट वेंट्रिकल को कॉन्ट्रैक्ट करता है और ब्लड जो है इजेक्ट हो जाता है ऑर्टा में, तो इस समय एक प्रेशर क्रिएट होता है और ये प्रेशर थोड़ा सा हाई होता है। इस प्रेशर को बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। तो ये कितना होता है नॉर्मली, ये भी जान लीजिए। ये नॉर्मली होता है 120 mmHg। mmHg क्या है? मिलीमीटर मर्क्यूरी, जो इसकी यूनिट है। तो ये हो गया आपका हायर प्रेशर जो होता है सिस्टोलिक प्रेशर, यानी कि जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट हुआ उस समय प्रेशर थोड़ा सा हाई था, तो इसे बोलेंगे सिस्टोलिक प्रेशर। अब देखते हैं दूसरा डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर क्या होता है। डायस्टोलिक जब हार्ट रिलैक्स करता है, रिलैक्स यानी जब वापस से हार्ट जो है ब्लड को फिल करता है, उस समय जो ब्लड प्रेशर आर्टरीज में होता है वो थोड़ा सा लो होता है, तो उस प्रेशर को बोलते हैं हमारा डायस्टोलिक प्रेशर। नॉर्मल कंडीशन में डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर होता है 80 mmHg तक। तो यानी हम कह सकते हैं किसी नॉर्मल व्यक्ति का नॉर्मल कंडीशन में उसका नॉर्मल ब्लड प्रेशर होगा 120 से लेके 80 mmHg तक। अब देखते हैं high blood pressure या HYPERTENSION क्या होता है। तो किसी कारण की वजह से इस आर्टरी या ब्लड वेसल का डायामीटर कम हो जाए, यानी कि ब्लड वेसल श्रिंक हो जाए, या जैसे सपोज यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल जम गया, इस वजह से जो ब्लड वेसल का जो डायामीटर है और ये जो ब्लड वेसल है ये श्रिंक हो जाती है। जब ब्लड यहाँ से फ्लो करता है तो ब्लड जो है आर्टरीज की वॉल के अगेंस्ट प्रेशर लगाना शुरू कर देती है। अब क्योंकि इसका डायामीटर छोटा हो गया है तो इस वजह से ज़्यादा प्रेशर लगेगा। यूजुअली कितना, अगर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो है 140 या इससे ज़्यादा लगे और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर 90 या फिर इससे ज़्यादा लगे तो इस कंडीशन को बोला जाता है HYPERTENSION या फिर high blood pressure. और ब्लड प्रेशर को नापने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया जाता है उसे बोला जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर। तो ये बात हो गई हमारी HYPERTENSION क्या होता है और high blood pressure क्या होता है। अब देखते हैं कौन से आसन करने से हम इसे मैनेज कर सकते हैं या फिर ठीक कर सकते हैं। आसन की बात करने से पहले मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं। जब कोई व्यक्ति का एनर्जी लो होता है या फिर वो टेंशन में रहता है तो क्या वो टीवी स्क्रीन के सामने या मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के सामने बैठने से चार्ज अप हो जाता है, यानी कि उसकी एनर्जी बढ़ जाती है या फिर उसकी एनर्जी लो हो जाती है? तो इसका आंसर क्या है? ज़्यादातर लोग इसका आंसर बोलेंगे कि उसकी एनर्जी ड्रेन हो जाती है, यानी कि उसकी एनर्जी लेवल कम हो जाती है। तो इसी आधार पर मैंने एक फॉर्मूला बनाया है जिससे कि आप आसानी से याद रख लेंगे कि कौन-कौन से आसन हमें करने हैं HYPERTENSION के लिए। तो एक बार फॉर्मूले को देख लेते हैं। जब भी आपको HYPERTENSION हो तो क्या करना है, एसी, टीवी, फोन सब बंद कर देना है। देखिए, मतलब ये एक आसानी से याद रखने के लिए केवल एक फॉर्मूला है, इसका कोई रिलेशन नहीं है इस बातों से कि आपको एसी, टीवी, फ़ोन बंद कर देना है, लेकिन इससे आप आसानी से याद रख लेंगे क्योंकि मोबाइल फ़ोन और टीवी देखने से किसी की टेंशन नहीं जानती है। और टेंशन एक साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है और HYPERTENSION एक फिजियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है। तो इसलिए आप इसे केवल याद रखने के लिए रखेंगे, एसी, टीवी, फ़ोन सब बंद, अगर ये सब बंद कर देंगे तो आपका टेंशन थोड़ा कम हो जाएगा, बंद हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एसी, टीवी, फ़ोन सब बंद का मतलब अलग है। क्या है देखिए, टेंशन को, HYPERTENSION को मैनेज करने के लिए एसी का मतलब है यहाँ पे अर्धचक्रासन, यानी कि हमें अर्धचक्रासन करना होगा। अर्धचक्रासन क्या होता है? हाफ व्हील पोज को बोला जाता है अर्धचक्रासन। यहाँ पर पिक्चर दिया हुआ है, देखिए एक व्यक्ति जो है सीधा खड़ा हुआ है, दोनों पैर इसके आपस में चिपके हुए हैं, यानी कि क्लोज हैं, और उसने अपने दोनों हाथों को अपने हिप्स के ऊपर इस तरीके से रखा हुआ है और उसके बाद वो पीछे की ओर बैंड हो गया है। तो इसे बोलते हैं हाफ व्हील पोज या फिर अर्धचक्रासन। अगला आसन है ताड़ासन। यहाँ टीवी में टी रिप्रेजेंट करता है ताड़ासन को। पहले समझते हैं ताड़ासन क्या होता है। ताड़ का मतलब होता है पाम ट्री। ताड़ का पेड़ एक ऐसा पेड़ होता है जो बहुत लंबा होता है और एकदम सीधा जाता है। ठीक उसी प्रकार की हमें कुछ पोजीशन बनानी होती है। इसको करने के लिए दोनों पैरों के बीच में लगभग एक फीट का यानी शोल्डर विड्थ का गैप होना चाहिए। और इसके बाद दोनों हाथों को इस तरह से फिंगर्स को इंटरलॉक कर लेना है और इसे रखने के बाद अब हमें ऊपर की तरफ बॉडी को स्ट्रेच करना है और हील को रेस करना है। इनहेल करते हुए बॉडी को ऊपर की पोजीशन में ले जाएंगे और कुछ समय के लिए होल्ड करेंगे। ये होता है ताड़ासन। तो इस तरह से आप जब भी कोई आसन बनाएं तो उसका स्टिक डायग्राम जरूर बना दें। अगर आप अच्छी पिक्चर बना सकते हैं तो पिक्चर बनाएं, नहीं तो स्टिक डायग्राम इस तरीके का बना सकते हैं। देख लीजिए किस तरह से स्टिक डायग्राम बनाया जाता है, बहुत इजी होता है, टेन सेकेंड से ज़्यादा का समय नहीं लगता है। देखिए एकदम क्रॉस बनाया आपने, बस इस तरह से बना दिया और ये आपका हो गया। देखिए कितना आसान है स्टिक डायग्राम बनाना, बहुत ही कम समय में फटाफट आप जो है इस तरह से स्टिक डायग्राम बना दीजिए, जिससे कि केवल पोजीशनिंग पता चल जाए कि किस तरह से बनाया जाता है। तो हर आसन का एटलीस्ट आप एक स्टिक डायग्राम बना दें, जिससे कि क्या आपने लिखा है ये और क्लियर हो जाए उस आसन के पिक्चर के थ्रू। ठीक है, तो अब हम अगला आसन देखते हैं। इस टीवी में वी रिप्रेजेंट करता है वज्रासन को। वज्रासन एक ऐसा आसन होता है जिसे हम फूड कंज्यूम करने के बाद यानी खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं। इसे डायमंड पोज के नाम से भी जाना जाता है। ये एक तरह का मेडिटेटिव पोज होता है। तो देखिए कैसे करते हैं इसको। <clears throat> इसको करने के लिए पहले मैं इसका एक स्टिक डायग्राम बना देता हूं, जिससे आपको आसानी हो जाए कि पता चल जाए कि क्या होता है। देखिए बहुत आसान होता है स्टिक डायग्राम बनाना, ठीक है। यहाँ से अब जो है हमको गर्दन बना देनी है। ये हमने कुछ हेयर्स बना दिए, ये उसका हो गया। यहाँ से हमने हाथ निकाल दिए, दूसरा हाथ, ठीक। देखिए ये होता है वज्रासन। आपने इससे थोड़ा अंदाज़ा लग गया होगा कि क्या क्या यहाँ पर हो रहा है। ये पोजीशन जो है नील डाउन करके, यानी अपने घुटनों पर आकर की जाती है। तो व्यक्ति को अपने घुटनों पे आ जाना है, सीधा इस तरह से बैठ जाना है और अपने हाथों को अपने थाई के ऊपर रख लेना है। ये होता है वज्रासन। मैंने बताया कि इसे आप फूड कंज्यूम करने के बाद ये आसन को भी कर सकते हैं। तो हमारा एसी और टीबी यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट आसन क्या होता है। नेक्स्ट आसन है पवन मुक्त आसन। पवन मुक्त आसन से आपको नाम से पता चल रहा होगा इसमें पवन मुक्त की जाती है। पवन मुक्त आसन किसी व्यक्ति को एसिडिटी है, कॉन्स्टिपेशन है, तो हो सकता है उसे एसिडिटी की वजह से अनकंफर्टेबल फील होता हो, तो ये पवन मुक्तासन उसे कंफर्टेबल फील कराएगा और HYPERTENSION से भी मुक्ति दिलाएगा। तो हमें ऐसे आसन करने होते हैं जिससे कि हमें रिलैक्स महसूस हो, अच्छा लगे। तो पवन मुक्तासन यहाँ पर किया जा सकता है। देखिए कैसे करते हैं इसको। सुपाइन लाइन पोजीशन में, सुपाइन लाइन का मतलब होता है आपकी स्पाइन की तरफ से व्यक्ति को लेट जाना है। कैसे, देखिए इसके लिए पहले एक स्टिक डायग्राम मैं बना देता हूँ जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए कि क्या होता है पवन मुक्तासन। देखिए इस तरह से, एक मिनट, इसको मैं पहले बना देता हूँ। देखिए कुछ इस तरह से होता है पवन मुक्तासन। व्यक्ति को सुपाइन लाइन में लेटने के बाद अपने पैरों को फोल्ड करके अपने चेस्ट के पास लाना है और उसे दोनों हाथों से ऐसे करके होल्ड कर लेना है। ये होता है पवन मुक्तासन। अगला आसन है शवासन। यहाँ पर सब में एस रिप्रेजेंट करता है शवासन को। तो शवासन को स्टूडेंट हर डिजीज में लिख देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है, क्योंकि जो आसन टेंशन को रिलीज करते हैं वो आसन के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो देखिए, टेंशन रिलीज करने के लिए हो गया क्या, शव आसन, क्योंकि बिल्कुल हम काम और रिलैक्स हो जाते हैं, तो ऐसे आसन को ही यहाँ पर लिखना है। पवन मुक्त आसन से भी हम टेंशन रिलीज करते हैं, इस शव आसन से भी टेंशन रिलीज करते हैं। इस तरह से आपको याद भी रहेगा। तो शव आसन के लिए हम बिल्कुल स्टिक डायग्राम बना देते हैं, जिससे कि आपको समझ में आ जाए। वैसे आपको पता है शवासन कैसे होता है। बस कोई बहुत ज़्यादा आपको आर्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस ये समझ में आना चाहिए कि आप क्या बनाना चाह रहे हैं, क्या बताना चाह रहे हैं। तो ये हो गया शवासन। ये नेक्स्ट है हमारा भुजंग आसन। यहाँ बी रिप्रेजेंट करता है भुजंग आसन को। भुजंग आसन करने के लिए हमें प्रो लाइन पोजीशन में लेट जाना है। प्रो लाइन होता है पेट के बल लेट जाना, यानी आपको पेट के साइड से लेट जाना है। ये हो गया इस तरह से स्टिक डायग्राम पहले देख लीजिए, और ये हाथ आ गए सामने, ठीक है। तो जो भी इंडिविजुअल करता है वो पेट के बल लेट जाता है, दोनों हाथों को ज़मीन पर रख के अपने अपर बॉडी पार्ट्स को, यानी कमर के ऊपर के पार्ट्स को ऊपर की ओर स्ट्रेच करता है इस तरीके से। इसे बोला जाता है भुजंगासन, जिसका हम कोबरा पोज के नाम से भी जानते हैं। ये सभी आसन जो है HYPERTENSION यानी कि high blood pressure को मैनेज करने में और ठीक करने में हमारी मदद करते हैं। तो इसका आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लेकिन उससे पहले मैं एक बार रिवाइज कर दूं। जब भी HYPERTENSION हो तो आपको कौन-कौन से आसन करने हैं याद रखिएगा। सबसे पहले जब भी HYPERTENSION हो तो एसी, टीवी, फ़ोन सब बंद कर देना है। यहाँ पर एसी का मतलब है अर्धचक्रासन, टी यहाँ रिप्रेजेंट करता है ताड़ आसन, वी फॉर वज्रासन जिसे हम डायमंड पोज भी कहते हैं, टी रिप्रेजेंट करता है पवन मुक्त आसन, एस यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है शवासन, और लास्ट है बी यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है भुजंग आसन। इस बोर्ड का आप एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे आपको ये हमेशा लंबे समय तक याद रहेगा। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर भी दिख रहे होंगे, उन्हें भी आप नोट कर लें। और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने कमेंट बॉक्स में भी पिन अप किए हैं, उनका आंसर आप hash tag A N S dash लिखने के बाद लिख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर मेरा ये एफर्ट आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।